बोपाल लोग सवा सीट से बीजेपी की उमीदवार साध्वी प्रग्या ने नौ साल जेल की काल कोठी में बिताये हैं साध्वी प्रग्या को माले गाउं में हुए बंबलाष्ट के आरोप में 29 सितंबर 2008 को महराष्ट के आतंकवादी रोधी दस्ते ने गिरफतार किया था साध्वी का आरोप है कि इसके बाद उन्हें गैर कानूनी तरीके से हिरासत में रखकर गंभीरी आतनाएं दी गई प्रग्या ठाकुर के मताबिक उनका एंकाउंटर करने की साजिस थी ठाकुर के मताबिक वे 24 दिन तक सिर्फ पानी पी कर रही और अन्ड का एक भी दाना नहीं खाया अपना दर्द बयान करते हुए पग्या ठाकुर कई बार रो पड़ी पग्या ठाकुर ने बताया कि उन्हें चोड़े बेल्ट से पीटा जाता था जिसमें लकडी की मूठ लगी रहती थी साद्वी के मुताबिक जब बेल्ट से उन्हें मारा जाता था तो उनका नर्वस सिस्टम सुन पड़ जाता था उनका जखमी हाथ नवक मिले पानी में डाल दिया जाता था उन्हें दिन रात गंदी गंदी गालियां भी दी जाती थी पग्या ठाकुर ने आरोप लगाया कि उनकी इक्छा के बगएर उनकी बॉड़ी को केमकल में डाल कर तीन बार नर्कोटेक्ट किया गया वग्या ठाकुर ने इस दोरान दिविजिया सिम्पर भी निसाना साधा पर उस बैल्ट में लगड़ी की मूट लगा लेते इतना वजबूती कि वह इनके हात ने पकड़ा जाता है तो इस पूरा सूच के चला आता है आप अगर दूसरे जेल पाएंगे तो आपकी हात पढ़ जाएगे यह जो बैल्ट मारते थी पूरा नर्वस सिस्टम खीला पड़ जाता था, सुन पड़ जाता है कि अवे देन और रात भी जाते थे मैं आपके सामने अपनी पीडा नहीं वता रहे हूं लेकिन इतना गह रहे हूं कि और कोई वहनाज के बाद कभी भी इस पीडा का सामना ना कर सके इतने गंदी डालियां देते थे फीड़ते फीड़ते उल्टा लखका दे के तुझे निर्वस्त करें दे असे ही है मेरे लिए कहना श्याज़ते बाद कर देते हैं